हाय स्टूडेंट्स, मैं सोनिया VIDYA GURU से स्टार्ट करेंगे जनवरी का सेकंड पार्ट। जनवरी 2024 के currentaffairs Hindi मीडियम में स्टार्ट करने से पहले 50-60 नए क्वेश्चन सीखने हैं, तो सेशन को पूरा देखिएगा और देखिए कि किस तरह से पॉइंट वाइज आपको सारे क्वेश्चंस बहुत आसानी से याद हो जाएंगे। मैं ट्राई करूंगी, रिपीट भी करती हूँ, आप जानते हो सारी चीजें रिपीट जानबूझ के इसलिए करती हूँ ताकि 3-4 बार बोलने से शायद याद हो जाएगा। टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। देखिए कैसे पढ़ते हैं हम लोग करंट अफेयर्स। अगर आप चैनल पे नए हैं, अगर आपको ये पता नहीं है कि हम कैसे पढ़ाते हैं, तो इस तरीके से कैसे टॉपिक वाइज। तो पहला टॉपिक लेटेस्ट अपॉइंटमेंट्स है। लेटेस्ट अपॉइंटमेंट्स में बड़े-बड़े रैंक्स के ऊपर जितने बड़े-बड़े लोग आते जाते हैं, किसी कंट्री का प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर से लेकर के हमारे देश के अंदर जो भी बड़े-बड़े रैंक्स पे अपॉइंटमेंट्स होते हैं वो सब कवर कर लेते हैं हम लेटेस्ट अपॉइंटमेंट सेक्शन के अंदर। तो लेटेस्ट अपॉइंटमेंट्स, पहला क्वेश्चन, ताइवान के प्रेसिडेंट का नाम है लाई चिंग ते। इनका आप इनका फेस देख पा रहे हैं, बहुत पॉपुलर से हैं ये, ये भी एक फिजिशियन हैं। ये डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी के हैं। ध्यान क्या रखेंगे आप, पार्टी का नाम पक्का से। कई बार एग्जाम में सीधा सीधा वो नाम दे देता है, लाई चिंग ते दे देगा आपको। प्रॉब्लम कहाँ आएगी, क्योंकि आपको पार्टी का नाम ही नहीं पता होगा, सारे नाम एक जैसे लग रहे होंगे। ध्यान से सुनिए, डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी, उल्टा पार्टी का नाम ज्यादा आसान है, पक्का याद करेंगे आप। ताइवान के प्रेसिडेंट का नाम है लाई चिंग ते। ठीक है, आगे नेक्स्ट क्वेश्चन में भूटान के प्रधानमंत्री शेरिंग तोबगे। तो, अ, शेरिंग टोबगे जो हैं ये नए प्रधानमंत्री, हम कह रहे हैं भूटान के प्रधानमंत्री, बस ऐसे याद करिए। नेक्स्ट देखिए, ये भी पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के हैं, तो दोनों में डेमोक्रेटिक आ रहा है, शायद ये वर्ड कॉमन से आपको याद रह जाएगा। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के शेरिंग टोबगे नाम इनका, पिक्चर इनकी देखेंगे आप इन्हें बार बार, लंबे समय तक रहते हैं ये सारे लोग, तो इतने लंबे समय तक के लिए याद रख लीजिए। शेरिंग टोबगे नाम है भूटान के प्रधानमंत्री का, जो पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में बिम्स्टेक है, ठीक है, तो बिम्स्टेक के सेक्रेटरी जनरल, बिम्स्टेक के एस सी एस जी आपको लिखा हुआ मिलेगा, तो सेक्रेटरी जनरल है BIMSTEC. Bay of Bengal initiative multi sectoral technical and cooperation, technical economic cooperation, तो ये ऐसा बोला जाता है बिम्स्टेक को। तो Bay of Bengal initiative for multi sectoral technical economic cooperation, ये बिम्स्टेक का फुल फॉर्म है। बट एनीवे, इंद्रमणि पांडे इनका नाम है, ये बने हैं इंडिया की तरफ से, मतलब देखिए इंडिया भी पार्ट है इसका, जानते हैं आप। तो बिम्स्टेक के सेक्रेटरी जनरल इंद्रमणि पांडे, नाम इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
डीजी डायरेक्टर जनरल, ठीक है, सशस्त्र सीमा बल, दलजीत सिंह चौधरी नाम है इनका। सशस्त्र सीमा बल इंपॉर्टेंट है, आप जानते हैं। सशस्त्र सीमा बल जो है इसके आप डीजी की बात कर रहे हैं तो आप किसी हायर रैंक और हायर पोस्ट की बात कर रहे हैं। इनका नाम दलजीत सिंह चौधरी है। पिक्चर आप इनकी देख रहे हैं। तो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की बात हो रही है, विदेश मंत्रालय की बात हो रही है। मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के भी अपने स्पोक्स पर्सन हैं, मतलब होते हैं मिनिस्ट्रीज के स्पोक्स पर्सन। तो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री इंपॉर्टेंट होती है, आप जानते हैं। प्रवक्ता जो है, स्पोक्स पर्सन जो है, जिनका नाम है रणधीर जायसवाल, ये नाम, ये पिक्चर याद रखिएगा। एक बार और बात करते हैं, ध्यान से देखिए। लेटेस्ट अपॉइंटमेंट टॉपिक था, ताइवान के प्रेसिडेंट का नाम लाई चिंग ते था। हम कह रहे थे ये डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी के हैं। भूटान के प्रधानमंत्री शेरिंग टोबगे जो पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी के हैं। बिम्स्टेक का secretary general Indramani Pandey, DG of Sashastra Seema Bal Daljit Singh Chaudhary और मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स के स्पोक्स पर्सन का नाम रणधीर जायसवाल है। ये इनकी पिक्चर है। मुझे लगता है आप इतना समझ गए कि एक पेज के ऊपर लगभग लगभग पांच क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। मैं आपको बता रही हूं बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आएंगे। कहीं आप 50 पॉइंट से कम, 40-50 पॉइंट से कम सीखने नहीं वाले हैं, क्योंकि आप ये देखिए, अगर आप इसको इंडिविजुअली पढ़िए तो ये एक पॉइंट है, बट इनकी पार्टी दूसरा पॉइंट है। अगर गिनने ऐसे जाएंगे तो पॉइंट्स और बढ़ जाएंगे। इसीलिए मैंने कहा वीडियो पूरा देखिएगा एंड तक, 50 नए पॉइंट सीखेंगे आप बिना कहानी सुने, सिर्फ सीधे सीधे पॉइंट्स जो एग्जाम में आ जाएंगे। वीडियो अच्छा लगेगा लाइक का बटन आप दबाएंगे, मैं इतनी उम्मीद आपसे रखती हूँ। शेयर करिएगा अपने फ्रेंड्स के साथ जो भी किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं। और अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकॉन जरूर दबाइए, इससे नोटिफिकेशन आपके पास पहुंच जाएंगे जब भी हम नया वीडियो अपलोड करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट सेगमेंट, अब नया टॉपिक इंटरनेशनल न्यूज। क्या इंपॉर्टेंट हो रहा है जरा देखिए। सबसे पहले यूएन ने डिक्लेयर किया 2024 को year of camelids, international year of camelids. Camelids मतलब आप कैमल ही समझ लीजिए, आप ऊंट, ऊंट समझ लीजिए, तो कैमल फैमिली के कैमलिड्स, ठीक है। इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमलिड्स 2024 को डिक्लेयर किया है किसने? यूनाइटेड नेशंस ने। 2025 को डिक्लेयर किया है international year of glaciers preservation, global warming के चलते। ग्लोबल वार्मिंग के चलते आप जानते हैं, ग्लोबल वार्मिंग के चलते ग्लेशियर्स मेल्ट हो रहे हैं, बर्फ जो जमी हुई है वो पिघल रही है, तो ग्लेशियर्स को क्या करना है? प्रिजर्व करना है। तो ग्लेशियर्स का प्रिजर्वेशन ईयर 2025, इस तरीके से याद कर लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन में वेन्यू 2024 के world economic forum annual meeting का, जो डावोस स्विट्जरलैंड में होगी, और हम कह रहे हैं ये फिफ्टी फोर्थ नंबर की होगी।
तो डावोस स्विट्जरलैंड नई बात नहीं है आप लोगों के लिए, आप वैसे ही बहुत कुछ डावोस और स्विट्जरलैंड के बारे में जानते हो, दोबारा सुनिए। हम कह रहे हैं वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का एनुअल मीटिंग जो चौवनवे नंबर का होगा, ध्यान से सुनिए, W E F World Economic Forum का हम कह रहे हैं एनुअल मीटिंग जो चौवनवे नंबर का होगा। इतनी बारीक सी बात भी इंपॉर्टेंट है, देख लीजिएगा। कई बार ये सारा का सारा लिखा आ जाएगा, आपसे सिर्फ नंबर पूछ लेगा तो आप फंस जाओगे। फिफ्टी फोर्थ नंबर का डावोस स्विट्जरलैंड। नेक्स्ट क्वेश्चन में थीम इसका बड़ा इंपॉर्टेंट लगा मुझे, रीबिल्डिंग ट्रस्ट। रीबिल्डिंग ट्रस्ट किसका थीम हम कह रहे हैं? हम बात कर रहे हैं डावोस स्विट्जरलैंड में चौवनवे नंबर का जो annual meet World Economic Forum का होगा, उसका, उसका theme rebuilding trust. Next question में देखिए फ्रांस के, देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके ऊपर भी आपको पूरी अटेंशन देनी पड़ेगी कि Francis gets its youngest PM Gabriel Attal. अब ये रेनेसां पार्टी के हैं, तो रेनेसां पार्टी के हैं, रेनेसां पार्टी के हैं, तो गैब्रियल अटल ये नाम है इनका। फ्रांस को उनके यंगेस्ट प्रधानमंत्री, मुझे याद नहीं आ रहा बट शायद चौंतीस, चौंतीस साल के आसपास के होंगे जहां तक मैं याद कर पा रही हूं। तो गैब्रियल अटल बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि यंगेस्ट हैं, फ्रांस वैसे भी कुछ छोटा नहीं है आप जानते हैं, मतलब वैसे छोटा और अनइम्पॉर्टेंट सा देश नहीं है आप जानते हैं, तो फ्रांस के Gabriel Attal youngest prime minister, party का नाम Renaissance party. Next question, world's longest serving female head of government. अब ये कौन नहीं जानता है, ये सारे ही जानते हैं, शेख हसीना, बांग्लादेश, शेख हसीना। एक बार रिवाइज करते हैं क्या पढ़ा हमने। 2024 को यूनाइटेड नेशन ने डिक्लेयर किया है इंटरनेशनल ईयर ऑफ कैमेलिड्स, 2025 को ग्लेशियर प्रिजर्वेशन, 2024 का वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम का एनुअल मीट चौवनवे नंबर वाला डावोस स्विट्जरलैंड, रीबिल्डिंग ट्रस्ट जिसका थीम, पीएम फ्रांस के गैब्रियल अटल जो रेनेसां पार्टी के हैं, world longest serving female head of government, इनका नाम है Sheikh Hasina. Next question, sports updates में बड़े इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देख लीजिएगा सारे के सारे। अभी तक आपको समझ में आ गया होगा, टाइम वेस्ट नहीं करूंगी मैं आपका, बस आपको साथ के साथ याद करना है। ये समझिए कि कोई दोबारा दोबारा क्यों बोल रहा है, आपका टाइम वेस्ट नहीं करना है, आपका टाइम बाद में बचाना है, इससे आपको कुछ याद रह जाएगा। फीफा अपडेट्स से स्टार्ट करते हैं, तो FIFA player of the year है, ठीक है, लायनल मेसी आप जानते हैं, लियो मेसी अर्जेंटीना वाले, ये बहुत अभी वर्ल्ड कप में आप परफॉर्मेंस देख के हटे ही हो, तो अभी आप ये भी जानते हो कि बड़े इंपॉर्टेंट से हो गए ये प्लेयर अब और ज्यादा। तो FIFA player of the year 2023 Leo Messi Argentina के, ठीक है। विमेन्स में देखिए एटना बोनमाटी, एटना बोनमाटी स्पेन की है, ठीक है, एटना बोन बोनमाटी।
स्पेन की है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए, goalkeeper of the year men's Ederson Brazil. ध्यान से दो क्वेश्चंस हैं, पहले कह रहा है पुरुषों में, दूसरा कह रहा है महिलाओं में गोलकीपर ऑफ द ईयर बताना है। हम बात यही कर रहे हैं कंटिन्यूएशन में। मैरी अर्प्स इंग्लैंड की है, मैरी अर्प्स इंग्लैंड की है और एडिसन ब्राजील के हैं। हम कह रहे हैं ये गोलकीपर ऑफ द ईयर कौन? एडिसन और मैरी, एडिसन और मैरी। तो एडिसन जो है वो, एडिसन जो है हमने कहा था वो ब्राजील के है, ये मेंस वाली कैटेगरी है, और मैरी अर्प्स जो है वो इंग्लैंड की है जो विमेंस वाली कैटेगरी है। गोलकीपर ऑफ द ईयर पढ़ रहे थे हम। फेयर प्ले अवार्ड ब्राजील को, फेयर प्ले अवार्ड ब्राजील को, बट ब्राजील में भी देखिए टीम्स होती है ना, तो ब्राजील में यहाँ पे हम बात कर रहे हैं मेंस नेशनल टीम की। किसकी बात कर रहे हैं? मेंस नेशनल टीम की। ब्राजील फेयर प्ले, इनको अवार्ड मिला है फेयर प्ले अवार्ड का। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए अब इंडिया ओपन बैडमिंटन 24 विनर्स। ठीक है, India open badminton 24 winners, men's में शियुकी चाइना, विमेंस में ताई सू यिंग ताइवान या फिर चाइनीज ताइपे। तो ताइवानीज प्लेयर है ताई यू जिंग, ताई जू जिंग इनका नाम है। मेंस में शियुकी चाइना और विमेंस में देखिए ये शियुकी मेंस में चाइना और ये ताइजू यिंग जो है ये ताइवानीज प्लेयर हैं। World's number one men's double tennis player. Important question है, ध्यान से देखिएगा, आपको ये भी क्वेश्चन आएगा। देखिए यंगेस्ट क्वेश्चन आप हर बार पढ़ते हो और हर बार खुश हो जाते हो, है ना। यहाँ पे ओल्डेस्ट पढ़ रहे हो आप, मजे की बात आप ओल्डेस्ट पढ़ रहे हो। एक्चुअल में देखो 43 इयर्स के नाम है इनका रोहन बोपन्ना, जो इंडिया के हैं, इंडिया के हैं रोहन बोपन्ना। ये world's number one men's doubles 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 tennis player. तो ये सिंगल्स वाली नहीं डबल्स वाली बात हो रही है, पहले ये याद रखिए। रोहन बोपन्ना उस कैटेगरी में वर्ल्ड्स नंबर वन प्लेयर इंडिया के, और हम कह रहे हैं ओल्डेस्ट हैं, 43 इयर्स ओल्ड है, इसलिए भी याद रखना पड़ेगा ना। ध्यान से एक बार रिवाइज करते हैं। स्पोर्ट्स अपडेट्स में FIFA player of the year की बात कर रहे हैं, लियो मेसी, हम कह रहे हैं मेंस, एतना बोनमाटी, और ये है विमेंस, और ये स्पेन की हैं, और लियो आप जानते ही हैं मेसी जो है वो अर्जेंटीना के हैं। गोलकीपर में देखिए मेंस में एडिसन है और मारी अर्प्स जो है वो विमेंस में इंग्लैंड की है। फेयर प्ले अवार्ड जो है वो ब्राजील की मेंस नेशनल टीम को, बात यहाँ कंटिन्यूएशन में है। नीचे हम इंडियन ओपन बैडमिंटन 24 के विनर्स की बात कर रहे हैं। सबसे पहले पुरुषों में देखिए शियुकी जो चाइना के हैं, और वुमेन्स में टाइजू यिंग जो है ताइवानीज प्लेयर है। बैडमिंटन की बात हो रही है ना, क्योंकि बैडमिंटन ओपन है। World's number one men's doubles tennis player अब ये थोड़ा सा हम अलग करके यहाँ पर हम टेनिस की बात कर रहे थे, ये इंपॉर्टेंट था, लेकिन रोहन बोपन्ना इंडिया के हैं, also the oldest at 43। अगर आप हमसे पढ़ना चाहते हैं तो हम इस तरह का बाइलिंगुअल बैच ऑफर करते हैं। आप नंबर्स नीचे दिए गए डायल कर सकते हैं और आप हमें रीच कर सकते हैं। आप हमारे एग्जीक्यूटिव से बात कर सकते हैं। अगर आप नहीं बात करना चाहते तो online dot VIDYA GURU dot in पे जाके सेलेक्ट कीजिए अपने लिए यूजफुल कोर्स। सारे के सारे टीचर्स आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस पढ़ाएंगे जो आपके किसी भी एग्जाम में हेल्प करेंगे, पक्का से देख लीजिएगा। तो आप ज्वाइन करना चाहें online dot VIDYA GURU dot in website है, नीचे नंबर्स दिए गए हैं, आप उन पे भी कॉल कर सकते हैं। अभी स्टार्ट करते हैं एक बार नेक्स्ट टॉपिक से। हमारे पास कंप्लीट इंग्लिश मीडियम बैच भी है, अगर आप वो ज्वाइन करना चाहें that is also available. Banking and finance पे जब हम चल रहे हैं, आपको एक बात बता दूं, जो स्टूडेंट सिर्फ बैंकिंग की तैयारी कर रहे हैं तो ये एक्सक्लूसिवली उनके लिए है, तो ये थोड़ा सा ध्यान दीजिए कि बैंकिंग एंड फाइनेंस में क्वेश्चंस जो बच्चे बैंक की तैयारी नहीं कर रहे, सिर्फ इस पेज का ब्रेक ले लीजिए आप लोग। तो बैंकिंग एंड फाइनेंस में green rupee term deposit by SBI नाम आ जाएगा, पूछ लिया जाएगा कि ग्रीन रूपी, अ, टर्म डिपॉजिट जो है वो किसका है, तो वो एसबीआई का है। बैंक ऑफ बड़ौदा 100% स्टेक बेच रहा है बैंक ऑफ बड़ौदा न्यूजीलैंड का, ठीक है, कॉन्वर्सेशन चल रही है ना, तो हम कह रहे हैं बैंक ऑफ बड़ौदा बेच रहा है तो 100% स्टेक बेच रहा है बैंक ऑफ बड़ौदा न्यूजीलैंड का, सिर्फ उसी की बात हो रही है। Bulk deposit limit for primary urban cooperative banks, bulk deposit limit for primary urban cooperative banks in tier 3 tier 4, जो टियर 3 टियर 4 कैटेगरी में एंड रीजनल रूरल बैंक, इनको बढ़ा करके 15 लाख से 1 करोड़ कर दिया गया है। दोबारा सुनिए, बल्क डिपॉजिट लिमिट जो है प-, 15 लाख से 1 करोड़ कर दी गई है। हम प्राइमरी यूसीबीज और आरआरबीज की बात कर रहे हैं, प्लीज याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में सम्मान रुपए क्रेडिट कार्ड है, तो अगर आप गवर्नमेंट जॉब पा लें तो आप भी अप्लाई कर पाएंगे सम्मान रुपए क्रेडिट कार्ड के लिए, क्योंकि ये इंडसइंड बैंक ने गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के लिए सम्मान रुपए क्रेडिट कार्ड जो है चलाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, co lending partners between Clicks Capital, NBFC है, नाम से पता चल रहा है, अ, अ, क्लिक्स कैपिटल है तो पैसे देते होंगे, लेंड करते होंगे, तो को लेंडिंग है इसीलिए उधार देंगे, मिल करके उधार देंगे। तो Clicks Capital and Karnataka bank co lending partners, ध्यान से देख लीजिए। RBI plans forex, forex foreign exchange, forex correspondent scheme under FEMA, foreign exchange management act, forex, foreign exchange management act, forex correspondent scheme, foreign exchange correspondent scheme under foreign exchange management act under FEMA.
आरबीआई ने प्लान किया फॉरेक्स करस्पॉन्डेंट स्कीम किसके अंडर? फेमा के अंडर। और ये जो foreign correspondence forex correspondent scheme जो है to be new type of money changers. ये सारी बातें आपको याद करनी पड़ेंगी। एक बार रिवाइज कर लेते हैं तेजी के साथ। Green rupee term deposit SBI का, बॉब न्यूजीलैंड का पूरा शेयर अपना बेच रहा है BOB bank of Baroda. Bulk deposit limited limit जो है वो प्राइमरी अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स और साथ ही साथ में आरआरबीज के लिए बढ़ा के 15 लाख से 1 करोड़ कर दी है। सम्मान रुपए क्रेडिट कार्ड गवर्नमेंट एम्प्लॉइज के लिए इंडसइंड बैंक का इनिशिएटिव है। को लेंडिंग जो है क्लिक्स कैपिटल और कर्नाटका बैंक का को वेंचर है, मतलब ये करेंगे ऐसा कि को लेंडिंग करेंगे। आरबीआई ने प्लान किया है फॉरेक्स करस्पॉन्डेंट स्कीम फेमा के अंडर। ये क्वेश्चन बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। ये जो फॉरेक्स करस्पॉन्डेंट स्कीम है ये नया टाइप होगा मनी चेंजर्स का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में देखिए क्या आ रहा है। अब ये क्वेश्चन लगते हैं बड़े बोरिंग, लेकिन इस पेज में से क्वेश्चन आए तो ऐसा होगा ही नहीं, देख लीजिएगा पक्का आएगा एक क्वेश्चन, सब स्पेशली ये साइट वाला, तो ये क्वेश्चन हर हाल में आएगा, देख लीजिएगा किसी ना किसी एग्जाम में। बोरिंग लगती है गवर्नमेंट स्कीम, पढ़नी तो पड़ेगी क्योंकि एग्जाम में आती है। ध्यान दीजिए गवर्नमेंट स्कीम्स एंड इनिशिएटिव्स के अंदर स्वच्छ सर्वेक्षण 2023, ठीक है, ये होता रहता है, चलता रहता है, कभी कोई टॉप पे कभी कोई टॉप पे। मजे की बात देखिए, पहले नंबर पर इंदौर और सूरत दोनों हैं, ठीक है, स्वच्छ सर्वेक्षण में ऊपर टॉप पे देखिए इंदौर और सूरत दोनों ही हैं, तो इंदौर मध्य प्रदेश है, सूरत गुजरात है, दोनों को फर्स्ट रैंक दे दिया तो सेकंड रैंक खाली छोड़ दिया। थर्ड नंबर पे नवी मुंबई महाराष्ट्र का, सेकंड रैंक खाली छोड़ दिया, थर्ड नंबर पे नवी मुंबई। फर्स्ट में 1 लाख से कम वाली वाला नगर वाला सिटी, तो सासवड है इसका नाम, सासवड है इसका नाम। तो ये जो सासवड है ये महाराष्ट्र में है। कुछ कुछ जगह पे आपको सासवड को वी लिखा हुआ भी पड़ेगा, तो इसके लिए मेरे से झगड़ा मत करिएगा, तो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, प्रॉपर नाउन है, कैसे भी लिखिए। सासवड महाराष्ट्र में है। एक लाख से कम, एक लाख से कम लोगों का नगर फर्स्ट जिसको मिला है, जो फर्स्ट नंबर पे रहा वो सासवड है महाराष्ट्र वाला। स्टेट्स में टॉप पे महाराष्ट्र, सेकंड पे एमपी, थर्ड पे छत्तीसगढ़, ठीक है। ये स्टेट्स में स्वच्छ सर्वेक्षण की बात हो रही है, उनके रिजल्ट की बात हो रही है। तो सफाई मित्र जो हैं उनके लिए बेस्ट सफाई मित्र सुरक्षित जो जगह है, जो शहर है, वो है चंडीगढ़, वो है चंडीगढ़। बेस्ट सफाई मित्र सुरक्षित शहर चंडीगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन में अब ये है नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन का खर्चा, एक्सपेंडिचर आउटले 19,744 करोड़।
इसी का ही पार्ट है, नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन का ही पार्ट है ये साइट। साइट जो है इसी का पार्ट है। तो इसका मतलब अगर मैं साइट का आउटले आपको बताऊं 17,490 करोड़, तो ये इसका पार्ट है, ये सेपरेट नहीं है, ये इसी का पार्ट है। 19,744 के अंदर 7,490 करोड़ भी एडेड है, वो उसका ही पार्ट है। साइट जो है नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन का एक पार्ट है, तो साइट का फुल फॉर्म आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाएगा पक्का से। 19,744 करोड़ नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन का आउटले। टर्म जो है इसका ड्यूरेशन जो होगा, जो उसका कार्यकाल होगा या जिस अवधि में ये फंक्शनल रहेगा, वो अवधि है 23-24 से 29-30 के बीच में। SITE is a part of green hydrogen mission, strategic interventions for green hydrogen transition, strategic interventions for green hydrogen transition programme outlay जिसका 17,490 करोड़। मैं ये मान रही हूं कि आप ये समझ गए हो कि मैंने जो ये एक्सप्लेन किया है यहाँ पे कि ग्रीन हाइड्रोजन मिशन का ही पार्ट साइट है और ये, अ, आउटले जो है ये कॉम्बो इसके अंदर ही ऐड करके मानिए, क्योंकि बहुत बड़ा है साइट, एग्जाम में आने की पॉसिबिलिटी और ज्यादा है। एक बार और, स्वच्छ सर्वेक्षण इंदौर सूरत टॉप पे, सेकंड रैंक नहीं है किसी को क्योंकि एक को दो को एक साथ फर्स्ट रैंक दे दिया। नवी मुंबई महाराष्ट्र थर्ड रैंक पे, एक लाख से कम वाला नगर सिटी टाउन सासवड है जो महाराष्ट्र का है, महाराष्ट्र एमपी छत्तीसगढ़ स्टेट्स में टॉप पे है। इसके अलावा बेस्ट सफाई मित्र सुरक्षित शहर चंडीगढ़ है। नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन का आउटले ये है, साइट का आउटले ये है, और साइट का full form strategic interventions, strategic interventions green hydrogen transition, ये इसका फुल फॉर्म है। ये पक्का आएगा। गवर्नमेंट स्कीम्स बोरिंग लगती है, कोई बात नहीं, मन मार के आ कर लो, एग्जाम में आ जाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, स्टेट न्यूज पे आ गए हैं अब हम लोग। स्टेट न्यूज के अंदर इंडियाज पेट्रो कैपिटल, जामनगर रिफाइनरी, तो ऐसे दहेज में आप ये समझिए, तो गुजरात की जब हम बात करते हैं तो इसीलिए उसको पेट्रो कैपिटल ही बोल दिया, क्योंकि इतना ह्यूज प्रोडक्शन वाला पार्ट समझ के तो गुजरात को बोला पेट्रो कैपिटल, ठीक है। वर्ल्ड रिकॉर्ड फॉर सूर्य नमस्कार, ठीक है, तो रिकॉर्ड बनाया सूर्य नमस्कार के लिए 108 जगहों पर गुजरात में, एक साथ 108 जगहों पर गुजरात में मोस्टली लोग कर क्या रहे थे, सूर्य नमस्कार कर रहे थे, तो ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गया। वर्ल्ड रिकॉर्ड एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज के लिए, तो world record for largest reading activity, काम की न्यूज है ये, सुनिए। रीडिंग एक्टिविटी कहां पर, एसपी कॉलेज पुणे में 3066 पेरेंट्स एंड चिल्ड्रन पढ़ रहे थे, रीडिंग एक्टिविटी कर रहे थे। दोबारा world record for largest reading activity at SP college Pune, 3066 parents and Children were reading. तो युवा निधि स्कीम है ये। आप कहीं देखोगे युवा निधि स्कीम आप देखोगे तो आपको ऐसे नहीं मिलेगा, आपको हर जगह पे वो कर्नाटका युवा निधि स्कीम मिलेगा। तो निधि का मतलब पैसों की बात होने लगी, कुछ बेरोजगारी भत्ता दिया जाने वाला है जी। तो अगर आपके पास काम नहीं है, आप कर्नाटका में रहते हैं, तो आप इस बेरोजगारी भत्ता के लिए कांग्रेस सरकार जो दे रही है वो तीन हजार रुपये है अगर आप ग्रेजुएट हैं तो। अगर आप डिप्लोमा होल्डर हैं तो पंद्रह सौ रुपये, तो कुछ तो मिल रहा है एटलीस्ट बेरोजगारी भत्ता। नहीं तो हम सिर्फ वेस्ट में सुनते हैं कि ऐसा बेरोजगारी भत्ता भी दिया जाता है। तो ये ग्रेजुएट्स को, ये डिप्लोमा होल्डर्स को जो अनएम्प्लॉयड हैं, आप ये समझिए कि उन्हें थोड़ा सा फाइनेंशियल एड मिल जाएगा, थोड़ा सा थोड़ा सा सांत्वना मिल जाएगी कर्नाटका की युवा निधि स्कीम के तहत। अगला भी कांग्रेस रूल्ड स्टेट है, तेलंगाना की बात हो रही है। रेवंत रेड्डी आपको कुछ कुछ करते नजर आएंगे। ये है तेलंगाना की प्रजा पालन स्कीम। तो प्रजा पालन स्कीम जो नाम दिया है ये वेलफेयर प्रोग्राम है तेलंगाना गवर्नमेंट का। तो प्रजा पालन <coughs> आपको एकदम से इसके तहत बड़े सारे राशन कार्ड बनाए जा रहे होंगे, बहुत सारा वेलफेयर होने लग जाएगा कि कोई गड़बड़ी है तो सारी चीज़ें चेक की जाएंगी। तो ये प्रजा पालन स्कीम है, ज़्यादा बहुत ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि क्वेश्चन जो बन सकता है वो यही है कि तेलंगाना गवर्नमेंट की प्रजा पालन स्कीम, ठीक है, वेलफेयर प्रोग्राम है। अगर अगर आप नेक्स्ट क्वेश्चन देखें तो इंडिया में पहली बार सबमरीन टूरिज्म, पनडुब्बी टूरिज्म जो है वो शुरू किया, वो लॉन्च किया। ये गुजरात में द्वारका की बात हो रही है, द्वारका नगरी, द्वारिका नगरी, तो द्वारका गुजरात में पनडुब्बी अंडर वाटर की बात हो रही है, अंडर सी व्हीकल्स या फिर अंडर वाटर व्हीकल की बात करिए तो India first submarine tourism launch in Dwarka Gujarat. ऐसे क्वेश्चन बोरिंग नहीं थे, इंटरेस्टिंग थे थोड़े, आपको कुछ कुछ में इंटरेस्ट भी आया होगा। एक बार रिवाइज करके तेजी से देखते हैं क्या पढ़ा। इंडिया की पेट्रो कैपिटल गुजरात, ठीक है, वर्ल्ड रिकॉर्ड फॉर सूर्य नमस्कार फिर से Gujarat, reading activity SP college Pune, ये भी वर्ल्ड रिकॉर्ड है, युवा निधि स्कीम कर्नाटका, फिर उसके बाद में सबमरीन टूरिज्म द्वारका गुजरात, प्रजापालन स्कीम तेलंगाना गवर्नमेंट की। अब आएंगे आपकी स्क्रीन पे important days, important days and dates के अंदर स्टार्ट करते हैं लुई ब्रेल का बर्थडे, जिन्होंने ब्रेल इन्वेंट किया, जिन्होंने ब्लाइंड लोगों के लिए, नेत्रहीन लोगों के लिए ब्रेल लिपि का आविष्कार किया। तो Louis Braille, Braille world Braille day, उनके बर्थडे पर चार जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है। एनआरआई डे या फिर प्रवासी भारतीय दिवस नौ जनवरी को, ये आप जानते हैं, आपको ये सारे कहानी सुनाते हैं, वो कहानी आपको सारे सुनाएंगे कि महात्मा गांधी जी वापस आए थे, तो प्रवासी भारतीय दिवस एनआरआई डे नौ जनवरी को फर्स्ट दो हज़ार तीन में मनाया गया था।
सत्रहवां 2023 में था। इससे याद रखने की कोशिश करिएगा कि अब हम कितने की बात कर रहे हैं। सिंस 2015 प्रवासी भारतीय दिवस is celebrated every two years. ठीक है, तो ये क्वेश्चन आ सकता है, ये आपको याद रखना पड़ेगा। हम कह रहे हैं फर्स्ट 2003 में, सेवनटीन्थ 2023 में। कैलकुलेट मत करने बैठ जाइएगा क्योंकि यहाँ क्लियरली मैंने लिख दिया है कि प्रवासी भारतीय दिवस is celebrated every two years. कब से? 2015 से। वर्ल्ड हिंदी डे या फिर विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को मनाया जाता है। Hindi bridging traditional knowledge and AI, तो ये याद रखिएगा प्लीज पक्का से। तो Hindi bridging traditional knowledge, traditional knowledge Hindi, ये थीम है, याद हो जाएगा। विश्व हिंदी दिवस की बात हो रही है ये। नेशनल यूथ डे 12 जनवरी को, नेशनल यूथ डे 12 जनवरी को। तो 27वां national youth festival Nashik Maharashtra में, थीम इसका विकसित भारत एट 2047। तो आगे की बात की जा रही है युवा के लिए, युवा के द्वारा, ये कंटिन्यूएशन है, एक बार देख लीजिए। वर्ल्ड ब्रेल डे 4 जनवरी, एनआरआई डे 9 जनवरी। यहाँ पर थोड़ा सा डिटेल और लिखा है, इसे जरूर पढ़िएगा। वर्ल्ड हिंदी डे या फिर विश्व हिंदी दिवस 10 जनवरी को, Hindi bridging traditional knowledge and AI, national youth day 12 जनवरी को। और हम आगे पढ़ रहे थे कि 27वां national youth fest Nashik Maharashtra में, जिसका थीम विकसित भारत एट 2047 युवा के लिए युवा के द्वारा था। अब यहां पर हम पहुंच गए एंड ऑफ द सेशन। अच्छा लगा है लाइक दबा दीजिए, ज्वाइन करना चाहते हैं नंबर्स नीचे दिए गए हैं। Thank you so much for watching.